गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? तो जो मेरे बच्चे जिनका सोशल प्रॉब्लम पेपर है, खासतौर पे BA सेकंड थर्ड सेम वालों के लिए जिसमें सोशल प्रॉब्लम है, ऐसी BA के लिए BA थर्ड सेम में है सोशल प्रॉब्लम, ऐसे ही MA थर्ड सेम में है। तो मेरे जो MA थर्ड सेम और BA थर्ड सेम के स्टूडेंट हैं उनके जो पेपर है सोशल प्रॉब्लम वाला, उससे रिलेटेड ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है Unemployment. आज हम पढ़ेंगे Unemployment यानी बेरोजगारी। देखिए स्टूडेंट, बेरोजगारी यानी Unemployment एक ऐसी दशा से, कई बार लोग क्या कहते हैं, जब लोगों के पास कोई काम नहीं होता उसे बेरोजगारी कहते हैं। लेकिन अगर हम समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य से देखें तो बेरोजगारी का तात्पर्य देखो क्या है, साधारणतः ऐसे तात्पर्य से नहीं है कि व्यक्ति के पास कोई काम नहीं है। बेरोजगारी किसे कहते हैं? जब व्यक्ति की योग्यता, जैसे उसके पास जो डिग्री है उसकी योग्यता और उसकी शिक्षा के अनुरूप जब उसे कार्य नहीं मिलता। इसको मैं एक छोटे से एग्जांपल से समझाऊंगी। एक व्यक्ति एक व्यक्ति है, उसने इंजीनियरिंग कर रखी है कंप्यूटर साइंस से, ठीक है, फिर वो कंपनियों में जाता है, कई बार अप्लाई करता है, परंतु उसे वो जॉब नहीं मिल पाती। तो वो क्या करता है, पार्ट टाइम अपने स्कूल में पढ़ाने लग गया, ठीक है, छोटे बच्चों को केमिस्ट्री फिजिक्स, ठीक है। बहुत से तुमने देखा होगा इंजीनियरिंग टी स्टॉल, उसने जब रोजगार नहीं मिला तो टी स्टॉल लगा लिया, पकौड़े की दुकान खोल ली। तो इसको रोजगार नहीं कहते, इसे बेरोजगारी कहते हैं। क्योंकि वास्तव में बेरोजगारी का अर्थ क्या होता है बच्चों? बेरोजगारी से तात्पर्य होता है जब व्यक्ति की योग्यता, उसकी शिक्षा या उसके जो डिग्री मिली होती है उसके अनुरूप जब उसे कार्य नहीं मिलता तो ऐसी स्थिति को बेरोजगारी कहते हैं। देखो मैंने यहाँ लिखा भी है, साधारणतः बेकारी अथवा बेरोजगारी का तात्पर्य किसी भी ऐसी स्थिति से समझा जाता है जिसमें कोई व्यक्ति आर्थिक क्रिया ना करता हो, जबकि ये धारणा भ्रमपूर्ण है, जैसे मैंने बताया था। वास्तव में जब कोई व्यक्ति उचित योग्यता, पर्याप्त इच्छा और प्रयत्नों के बाद भी आजीविका की न्यूनतम सुविधाएं प्राप्त नहीं कर पाता, तब इस स्थिति को हम क्या कहते हैं? बेरोजगारी, है ना, तो उसे बेरोजगारी कहते हैं। इस दृष्टिकोण से स्थायी व स्थायी रूप से कार्य करने वाले अयोग्य व्यक्ति, जैसे स्कूल या कॉलेज में जाने वाले विद्यार्थी, बीमार, अपंग, पागल, वृद्ध व्यक्ति कोई आर्थिक नहीं करते तो उसे बेरोजगारी नहीं कहेंगे, है ना। इसे ऐसा थोड़ी ना कोई व्यक्ति अपंग है, विकलांग है, जैसे स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, हम कहेंगे वह तो काम ही नहीं करते तो ये बेरोजगारी है, तो इसे बेरोजगारी नहीं कहेंगे। भिखारी, जैसे भिखारी कोई काम नहीं करता तो उसे बेकारी नहीं कहा जाएगा, किसी ऐसी व्यक्ति के श्रम करने की इच्छा नहीं होती। और बेरोजगारी किसे कहा जाता है? जो व्यक्ति की योग्यता, उसकी शिक्षा के अनुरूप जब कोई कार्य नहीं मिलता तो ऐसी स्थिति को बेरोजगारी कहा जाता है।
विभिन्न समाजशास्त्रियों ने बेरोजगारी की परिभाषा दी है बच्चों। देखो, अगर हम बेरोजगारी की परिभाषा की बात करें तो जैसे मैंने तुम्हें अभी अभी बताया है अभी अभी मैंने तुम्हें क्या बताया है कि बेरोजगारी किसे कहते हैं? जब व्यक्ति की योग्यता और उसकी शिक्षा के अनुरूप उसे कार्य नहीं मिल पाता तो उसे बेरोजगारी कहते हैं। लेकिन विभिन्न समाजशास्त्र समाजशास्त्र की यदि हम बात करें तो समाजशास्त्र में विभिन्न समाजशास्त्रियों ने बेरोजगारी की परिभाषाएँ भिन्न भिन्न रूप में दी हैं। सबसे पहले कॉल प्रिबॉम ने, कॉल प्रिबॉम के अनुसार बेरोजगारी श्रम बाज़ार की वह दशा है जिसके अंतर्गत श्रम शक्ति की पूर्ति कार्य करने के स्थानों की संख्या से अधिक होती है। कहने का मतलब मतलब रोज़गार तो कम होते हैं और कार्य करने वाले व्यक्ति अधिक होते हैं तो क्या होता है, ऐसे में अधिक व्यक्तियों को रोज़गार नहीं मिल पाता, तो इस स्थिति को कार्ल प्रिबॉम ने क्या बोला है, बेरोजगारी। नेक्स्ट डेफिनेशन पे चलते हैं, फ्लोरेंस के अनुसार। देखिए फ्लोरेंस के ने क्या कहा है, बेरोजगारी उन व्यक्तियों की निष्क्रियता के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो कार्य करने के योग्य व इच्छुक हैं। जैसे जो लोग, एक तो होता है जो काम करने के इच्छुक नहीं है, उन्हें तो निखट्टू और निकम्मा बोलेंगे बच्चों, हँसी भी आती है ऐसे शब्दों पे। जिनको काम करना ही नहीं होता, जो आलस्य वाले व्यक्ति हो, उनके लिए बेरोजगारी यूज़ नहीं होता। जो काम करने के इच्छुक होते हैं, जिनमें चाहत होती है, लगन होती है और उन्हें काम नहीं मिल पाता। फ्लोरेंस ने क्या कहा है, देखो यहाँ पर देखिए, बेरोजगारी उस व्यक्तियों की निष्क्रियता के रूप में परिभाषित की जा सकती है जो कार्य करने के योग्य और इच्छुक हैं। मतलब जो कार्य करना जानते हैं। फ्लोरेंस क्या कहते हैं, जो कार्य करना जानते हैं पर उन्हें रोज़गार नहीं मिल पाता तो उसे बेरोजगारी कहते हैं। नेक्स्ट, फेयर चाइल्ड के अनुसार, फेयर फेयर चाइल्ड ने कहा है कि बेरोजगारी का तात्पर्य एक सामान्य क्रियाशील वर्ग का एक सामान्य अवधि में सामान्य मजदूरी की दर से और सामान्य परिस्थितियों में किसी अधिक क्रिया से अनिश्चित रूप वंचित रह जाना। मतलब घुमा फिरा के बोला है, कान इधर से पकड़ लो या इधर से पकड़ लो, बात एक ही है। इन्होंने भी क्या कहा है, जो व्यक्ति कार्य करने वाला होता है यानी सामान्य क्रियाशील वर्ग, और एक समय में मतलब जब से काफी समय तक मजदूरी और काम नहीं मिलता तो वो वंचित रह जाता है, उसे कई महीने, दो महीने, छह महीने, साल बीत गए, काम नहीं मिला, तो ऐसी स्थिति किसको जन्म देती है बच्चों, बेरोजगारी को। तो ये कहा था फेयर चाइल्ड ने। सैंडी मेलो, ये आपकी डिमेलो करके भी आता है, इन्होंने क्या लिखा है बेरोजगारी के बारे में, इन्होंने लिखा है बच्चों, बेरोजगारी वह दशा है जिसमें व्यक्ति योग्यता और इच्छा के बाद भी समुचित पारिश्रमिक कार्य को पाने से वंचित रहता है। मतलब फिर बार बार एक ही चीज रिपीट हो रही है कि व्यक्ति कार्य करने का तो इच्छुक है, उसके पास योग्यता भी है, पर काम नहीं है, उसे काम नहीं मिल पा रहा है। तो उन्होंने भी कहा है, सेंट मेलो ने, डिमेलो इनको बोला जाता है कि बेरोजगारी वह दशा है जिसमें व्यक्ति योग्यता और इच्छा के बाद भी समुचित पारिश्रमिक कार्य को पाने से वंचित रहता है। ठीक है, next G R Madan. G R Madan ने बेरोजगारी को परिभाषित करते हुए लिखा है कि बेरोजगारी का तात्पर्य उस दशा से है जिसमें कार्यशील आयु का स्वस्थ व्यक्ति कार्य की इच्छा, काम की इच्छा के बाद भी वेतन अथवा मजदूरी प्रचलित अर्थ से कार्य पाने में असमर्थ रहता है। वही वाली बात कि बेरोजगारी का तात्पर्य उस दशा से है जैसे उसकी आयु भी है काम करने की, उसके पास योग्यता भी है, उसके पास व्यक्ति भी है, काम करने की इच्छा भी है, लेकिन उसके पास बाद भी उसे वेतन मजदूरी में प्रचलित स्तर, जो कहने का मतलब एक चीज से और समझाती है उन्होंने आर जी आर मदन ने क्या कहने का प्रयास किया है। कई बार क्या होता है, ऐसा माना जाता है कि जैसे डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, इनको ये वेतन मिलना ही चाहिए। एक प्रोफेसर है, प्रोफेसर को जो है एटी थाउजेंड, नाइन्टी थाउजेंड वेतन मिलना ही चाहिए। लेकिन उसके पास जैसे बहुत से मैंने देखे हैं लोग, नेट भी है, पीएचडी भी है, पर उन्हें कमीशन में वैकेंसी नहीं आई, रोजगार नहीं मिल पाता। वो क्या करते हैं, दस हजार बारह हजार में किसी प्राइवेट कॉलेज में जाके नौकरी करने लग जाते हैं, जबकि वो उसका वेतन नहीं है। वेतन उनको अगर देखा जाए जो हमारी सरकार ने नियत किया है, वेतन उसके अनुरूप मिलना चाहिए। तो यहाँ देखो, आप देखिए यहाँ मदन ने क्या कहा है, यहाँ मदन ने उसी बात को कहा है कि जिसमें कार्यशील आयु का स्वस्थ व्यक्ति वेतन अथवा मजदूरी की प्रचलित स्तर, प्रचलित स्तर जो वेतन और मजदूरी का जो नियत पैमाना होता है उसके अनुरूप वह कार्य पाने में असमर्थ रहता है। तो ऐसी दशा को बच्चों क्या कहते हैं, बेरोजगारी। ठीक है, अब चलते हैं आगे बेरोजगारी के प्रकार की ओर। स्टूडेंट, अब डेफिनेशन के बाद हम यहाँ आते हैं टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोजगारी के प्रकार। यहाँ हम जानेंगे कि बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है, यानी टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक है, एक होती है एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट, शिक्षित बेरोजगारी। इसका सीधा संबंध बेरोजगारी की डेफिनेशन में मैंने आपको बताया है कि शिक्षित बेरोजगारी किसे कहते हैं? कि जैसे कोई व्यक्ति, मैंने तुम्हें बताया है कि जैसे किसी ने नेट की डिग्री, बीएड की, बीएड डिग्री धारक होते हैं पर उन्हें काम नहीं मिल रहा है, इंजीनियरिंग है, ठीक है, लाखों खर्च करके इंजीनियरिंग करते हैं लेकिन उन्हें जॉब नहीं मिल पाती, तो ऐसी बेरोजगारी को कहते हैं शिक्षित बेरोजगारी यानी एजुकेटेड Unemployment। देखो यहाँ पे मैंने लिखा भी है, बढ़ती हुई शिक्षा और रोजगार के अवसरों में संतुलन न होने के कारण लाखों शिक्षित रोजगार से वंचित रह जाते हैं। आज ये सबसे बड़ी समस्या है। अगर हम बात करें बड़े-बड़े नगरों और महानगरों की, तो ये सबसे बड़ी समस्या बनती जा रही है शिक्षित बेरोजगारी की। ठीक है, अब हम चलते हैं अर्ध बेरोजगारी, क्वासी Unemployment इसको कहते हैं कि कभी-कभी कार्यालय और कारखानों में आवश्यक से अधिक व्यक्तियों को काम पर लगा जाती, लगा दिया जाता है। कई बार देखो तुमने देखा होगा कुछ जो वो होते हैं कार्यालय, जैसे निर्वाचन हुआ, ठीक है, जनगणना हुई, बहुत सारे व्यक्तियों को ले लिया, डेप्टेशन पे ले लिया, रोजगार दे दिया, और जब काम पूरा होने के बाद क्या होता है, उन्हें बेरोजगार रहना पड़ता है। तो इसे कहते हैं अर्ध बेरोजगारी। कुछ समय के लिए तो काम मिलता है पर कुछ समय के लिए नहीं मिलता, या फिर कई बार उन्हें पारिश्रमिक और सुविधाएं कम, बहुत कम ही दी रहती है, तो इसे हम क्या कहते हैं, अर्ध बेरोजगारी। कि रोजगार तो मिला है पर सैलरी कम है और सुविधाएं कम है, या कि कुछ समय के लिए रोजगार मिला है और कुछ समय वो Unemployment है, तो उसे कहते हैं अर्ध बेरोजगारी। चलिए अब आगे चलते हैं इसके अन्य प्रकार की ओर। देखिए स्टूडेंट, अब आता है आकस्मिक बेरोजगारी। आकस्मिक बोलते हैं कैजुअल Unemployment को। ये बेरोजगारी किसे कहते हैं कि जब वस्तुओं की कीमतें अचानक बहुत गिर जाती हैं या किसी नई प्रौद्योगिकी का आविष्कार होता है, तो उससे क्या होता है, ऐसी स्थिति बेकारी को जन्म देती है। देखिए फिर इसको एग्जाम्पल से मैं बताती हूँ तुम्हें। बहुत सी वस्तुएं हैं जैसे जिनका प्रोडक्शन ज्यादा हुआ हुआ है, जैसे एक कंपनी है, कंपनी कपड़े बनाती थी, कपड़े अब मशीन, एक नई टेक्नोलॉजी आई, उस मशीन ने बहुत अधिक, एक दिन में जितने सौ मजदूर कपड़े बनाते थे, दस हजार मजदूर कपड़े बनाते हैं, ऐसी मशीन आई, तो उससे क्या हुआ, प्रोडक्शन ज्यादा हुआ, प्रोडक्शन ज्यादा हुआ, कीमतें कम हुई, तो उससे क्या होता है, जब मशीन ही काम कर लेती है तो ऐसे में बेरोजगारी की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिसे कहते हैं आकस्मिक बेरोजगारी। एक है इसी तरीके से सेम इसी का ये पार्ट आता है इंडस्ट्रियल Unemployment, यानी औद्योगिक बेकारी इसको बोलते हैं। औद्योगिक बेकारी ये क्या है, तुमने देखा होगा आजकल मैनेजमेंट, ठीक है, अच्छी अच्छी मशीनें, बिजली से चलने वाली मशीनें। पहले हम देखते थे हस्तकरघा, हस्तचालित मशीनें, कोई भी काम होता था हाथ से होता था, सिलने का कार्य, बुनाई का कार्य, कताई का कार्य सब हाथ से करते थे। लेकिन जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया यानी औद्योगिक क्रांति आई, तो वही कार्य किससे किए जाने लगे? वही कार्य मशीनों से किए जाने लगे। ठीक है, तो यहाँ देखिए आप, पूंजी की कमी, तीव्र प्रतियोगिता के कारण उत्पादन बंद हो जाता है और उद्योग में लगे हजारों श्रमिक बेरोजगार हो जाते हैं। देखो, कभी-कभी श्रमिकों की हड़ताल के कारण अथवा फैक्ट्रियों में तालाबंदी के कारण भी इस तरह की बेरोजगारी फैलती है। कलकत्ता में बहुत मात्रा में कपड़ा उद्योग, कपड़ा मिलें चला करती थी। मैंने अभी एक न्यूज चैनल पे एक रिसर्च देखा, बहुत सी कंपनियाँ वहाँ बंद हो गई है। रीजन क्या है? आज कंपटीशन का जमाना है, नई तकनीकी लाई कोई कंपनी, नए युवकों को लाई, नई टेक्नोलॉजी लाई, नई तरीके से उत्पादन हुआ, तो क्या हुआ? प्रोडक्शन ज्यादा हुआ, क्वालिटी अच्छी हुई, रेट कम हुए। अब कोई अच्छी क्वालिटी वाली कम रेट की चीज लेगा या कम क्वालिटी, कम अच्छी क्वालिटी के, के ज्यादा रेट की चीज खरीदेगा? ऐसे में कंपनियाँ बंद हो जाती हैं, कभी-कभी मजदूर हड़ताल भी कर देते हैं, तालाबंदी हो जाने के कारण भी इस तरह की बेरोजगारी फैलती है, उसे कहते हैं मौसमी बेरोजगारी। ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट, सॉरी औद्योगिक बेरोजगारी। अब आता है नेक्स्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं मौसमी बेरोजगारी, मौसमी सीजनल जिसे कहते हैं, सीजनल Unemployment। देखिए, कुछ उद्योग जो होते हैं वो मौसम के अनुसार चलते हैं। तुमने देखा होगा चीनी मिलें गन्ना से चलती है और वो पूरे साल भर नहीं चलती, वो साल में क्या होता है कुछ टाइम के लिए शुरू होती है। जैसे बर्फ, ठीक है, चावल का कारखाना, बर्फ जब गर्मी ज्यादा पड़ती है, जब बर्फ के खाना कारखाने एक्टिव हो जाते हैं, सर्दियाँ पड़ते ही वो बंद हो जाते हैं। तो ऐसे कारखानों में जब कुछ समय के लिए मौसम के अनुसार कार्य होता है तब लोगों को रोजगार मिलता है, बाकी लोग बेरोजगार हो जाते हैं। तो ऐसी बेरोजगारी को क्या कहते हैं? मौसमी बेरोजगारी यानी सीजनल Unemployment इसको बोला जाता है। चलिए अब चलते हैं बच्चों नेक्स्ट। देखिए नेक्स्ट इसमें आता है ग्रामीण बेरोजगारी। यहाँ आप देख रहे हैं रूरल Unemployment. रूरल Unemployment आज हमारे भारत के अगर हम ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों की बात करें, उनका मुख्य व्यवसाय कृषि है। लेकिन कृषि में यदि हम रबी खरीफ की फसलें देखें तो लोग खेत, देखो यहाँ लिखा भी है मैंने, खेती की वर्तमान पद्धति ऐसी है कि वह बेकारी की स्थिति उत्पन्न करती है, क्योंकि फसलों का बोने का समय कुछ महीने का ही होता है। उस समय तो वो बिज़ी रहते हैं अपने फ़सल उगाने में, काटने में, खेत जोतने में, बाकी समय वो उन्हें कोई रोज़गार नहीं होता। उद्योग धंधा का पतन हो जाने के कारण उन्हें बेकार रहना पड़ता है। और जिस किसान के पास भूमि नहीं है, वो दूसरे किसानों की भूमि ले लेते हैं और कई बार वो भूमि नहीं देते तो उन्हें बेरोजगार रहना पड़ता है। तो भारत में आज की तारीख में इस तरह की बेरोजगारी सबसे ज़्यादा पाई जाती है, जिसे कहते हैं रूरल Unemployment, ग्रामीण बेरोजगारी इसे कहा जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं नगरीय बेरोजगारी। जैसे ग्रामीण थी ऐसी नगरीय है। अर्बन Unemployment, अर्बन जैसा क्षेत्र होगा वैसे वहाँ की समस्याएँ होगी। देखो अर्बन Unemployment को यांत्रिक बेकारी भी कहते हैं, क्योंकि किस स्थान पे होती है? शहरों में सबसे ज़्यादा काम। देखो पहले लोग अकाउंट्स का काम करते थे, बही खाते लिखा करते थे, मोटे मोटे बही खाते लिखते थे। लेकिन अब जब से कंप्यूटर आया है, कंप्यूटर में टैली या इस तरीके के सॉफ्टवेयर है, कंप्यूटर हज़ार व्यक्तियों के कैलकुलेशन का काम चंद मिनटों में अपने आप कर लेता है। बहुत सारी मशीनें ऐसी आ गई, ऐसे टेक्निक आ गई, वो श्रमिकों को काम से निकाल फेंकती है। तो ऐसे में क्या होता है, शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी उत्पन्न होती है, जिसे कहते हैं नगरीय यानी अर्बन, है ना, अर्बन Unemployment. तो ये है बच्चों बेरोजगारी के प्रकार।